हेलो गाइस, मैं हूं अंजू मित्तल। आप सभी को मेरा राम राम। आप देख रहे हैं Bindu food factory. Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे घर पर pizza बेस, वो भी एकदम आसान तरीके से। pizza बेस को बनाना इतना आसान है कि आप बाज़ार से बासी बेस मंगाना भूल जाएंगी और हमेशा घर पर बच्चों को शुद्ध और ताज़ा बेस पर बना ही स्वादिष्ट pizza खिलाएंगी। pizza बेस उस pizza रोटी से है जिस पर हम pizza सॉस, मोज़रेला चीज़ एवं कटी हुई सब्जियां डालकर pizza बनाया जाता है। सबसे पहले गणेश जी को नमन। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं pizza dough. ये मेरी आजमाई हुई रेसिपी है। सबसे पहले हम लेंगे maida। maida को हम इस हिसाब से मेज़रमेंट करेंगे, अगर हमारा मेज़रमेंट अच्छा होगा तो रिज़ल्ट भी अच्छा आएगा। ये टोटल हमने 250 ग्राम maida ली है और नाप के हिसाब से ये पाँच चमचे maida हो गई है। ये एक चमचा maida हम बाद में यूज़ करेंगे। ये सूखा दूध का पाउडर है, ये 20 ग्राम है। इससे टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम ऐड करेंगे दो चम्मच चीनी के। अब इसमें जाएगी एक चम्मच नमक, इंस्टेंट ईस्ट दो चम्मच ताज़ा, या फिर आप का ईस्ट पुराना हो तो तीन टीस्पून भी यूज़ कर सकती हैं, क्योंकि वो अपना इन्फेक्टिवनेस खो देता है। जितना ज़्यादा पड़ा रहता है उतना ज़्यादा ही अपना इन्फेक्टिवनेस खो देता है। अब हम ड्राई ingredients को मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें तेल डालेंगे, यानी कि रिफाइंड तेल। कोई भी तेल ले सकती हैं आप। थ्री टीस्पून यानी कि तीन चम्मच, इसे भी मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम गूंदेंगे। इसे गूंदने के लिए हमें चाहिए पानी। पानी का भी हम मेज़रमेंट करेंगे। तीन चमचे पानी को हम गर्म करेंगे। पानी का नाप सही होगा तो, या यूँ कहिए कि पानी का मेजरमेंट सही होगा, आटा हम परफेक्ट गूंद पाएंगे। तोल के हिसाब से पानी 150 ग्राम है, 150 ग्राम। याद रखिए, पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इस तरह होना चाहिए कि आप अपनी उंगली डुबा सकती हो और आपको जलन भी ना हो रही हो। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी ले लेंगी तो ईस्ट जो है वो कड़वा हो जाएगा और टेस्ट जो है वो बिल्कुल ही अच्छा नहीं आएगा। यहाँ पर हम एग्जैक्ट 150 ग्राम पानी का यूज़ करेंगे। इसे नीड करने में पानी डालते जाएंगे और नीड करते जाएंगे। इस तरह से हमने मैदे की कंसिस्टेंसी ऐसे पतली रखनी है। इसमें पानी डालते जाएंगे और इसको नीड करते जाएंगे। इसको हमने ये देखो, इसके अंदर पानी को रुमाएंगे। अब इसको अच्छे से गूंथेंगे और ये देखो ऐसे, हाँ, इस तरह से हमने इसको पाँच छः मिनट के लिए इसको ऐसे ही घुमाना है। अब इसको हम पानी का हाथ लगाकर तीस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। तीस मिनट के लिए इसको ढककर रख देंगे। तीस मिनट हो गए हैं। इस तरह सुपरफिस पर maida छिड़केंगे, यानी कि खुश्क फ्लोर छिड़केंगे। इसके ऊपर dough रखेंगे। याद रखें, dough को इसके ऊपर रख लेने के बाद हम इसे अच्छे से गूंदेंगे। जितना ज़्यादा आप dough को गूंदेंगी उतना ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगा। इस तरह हल्के हाथों से पाँच छः मिनट अच्छे से गूंदें। नरम नरम हाथों से याद रखिए, इतना गूंदना है कि हाथों पे चिपकना बंद हो जाए। इस तरह से सॉफ्ट सा dough हमारा तैयार हो जाए। एक बड़ा सा बर्तन है, इसको हम ग्रिल करेंगे। इसमें थोड़ा तेल लगा देंगे, इसमें dough को रखेंगे, इसके ऊपर भी ऑयल लगा देंगे और ढक देंगे। सर्दियां हो तो इसे छः सात घंटे रख कर छोड़ दें, गर्मी का मौसम हो तो एक घंटा काफ़ी है और बीच का मौसम हो तो तीन चार घंटे लगते हैं इसे राइस होने में। Dough हमारा तैयार है। इसके तैयार होने की निशानी ये है कि इसके ऊपर हाथ से हल्का सा इसे प्रेस कर देंगे, प्रेस कर देंगे, ये ऊपर आ जाएगा। इस तरह करके जूम करके दिखाया है। मैंने इसे हल्का सा प्रेस किया, ये ऊपर आ गया। ये डो हमारा बिल्कुल तैयार है। आप देख सकती हैं डो हमारा डबल हो चुका है। छः सात घंटे लगे इसे तैयार होने में। किसी भी पिज़्ज़ा में यूज़ करने के लिए रेडी है। छः सात घंटे लगे pizza dough को तैयार होने में। अब ये पिज़्ज़ा बनाने के लिए pizza base बनाएंगे। अगला प्रोसेस है, इसे हम पंच कर लेंगे और pizza dough को बोर्ड पर सूखा maida छिड़केंगे। दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। ये हम बड़े साइज का pizza base बनाएंगे। आप चाहें तो इसे तीन या चार हिस्सों में डिवाइड कर सकती हैं। एक हिस्से को हाथ में लेकर इस तरह से बड़ा करेंगे। अब थोड़ा maida लेंगे और इसे हम थोड़ा मोटा बेल लेंगे। बेलन की सहायता से कोशिश करेंगे कि इसका आकार गोल हो जाए। ये हमने थोड़ा मोटा रखा है, इसे फोक से पिक कर लेंगे ताकि हमारा pizza base फूले नहीं। एक पैन ले लिया है, इसे हम ग्रीस करेंगे। ये pizza dough बहुत ही सॉफ्ट और नरम आटे से बना है, इसलिए हम पुल्ले पुल्ले हाथों से सावधानी से उठाएंगे। इस तरह बेस को पैन में हम फैला देंगे और इसे गोल आकृति देंगे। किनारों से हम इसे थोड़ा मोटा ही रखेंगे। तो अब हम इसे सेक लेते हैं। सेकने के लिए हमने रोटियां बनाने वाला तवा प्रीहीट कर लिया है। ये देखो, इसमें से धुआं निकल रहा है। गरम तवे पर हम पैन को रखेंगे और एक मिनट हम मीडियम लो फ्लेम पर रखेंगे। उसके बाद हम इसे 10 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी गैस पर पकाएंगे। 10 मिनट हो गए हैं। देखो कितना अच्छा pizza base तैयार हो गया है, कितना फुल्ला फुल्ला बना है।
ये देखो, इसमें छेद नज़र आ रहे हैं जो हमने किए थे।
अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसको हम पलट देंगे एक दो मिनट के लिए इस गरम पैन में। ये देखो, हमने फोक से जो पिक किया था कितना क्लियर नज़र आ रहा है। एक दो मिनट हो गए हैं। इस तरफ से भी हमारा pizza सिक कर तैयार हो गया है।
ये देखो कितना फुल्ला फुल्ला पिज्जा बना है, जालीदार, बहुत अच्छी जाली बनी है और पूरा स्पंजी है। पिज्जा हमारा ये तैयार है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
इसी तरह हम दूसरा पिज्जा तैयार करेंगे। पिज्जा बेस बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और साइज आप अपनी पसंद के अनुसार छोटा, थोड़ा छोटा, थोड़ा बड़ा कर सकते हैं। बनाते समय ध्यान रखना है, जब आप डो लगाएं, सॉफ्ट डो लगाएं। बेलते समय ध्यान रखना थोड़ा मोटा बेलें। सेकते समय फ्लेम कम रखें। आप बहुत ही अच्छा पिज्जा बेस बनाएंगे। इसे किसी पॉलीथीन में या फिर बटर पेपर में लपेट कर फ्रिज में रखें। चार पाँच दिन तक इसे हम यूज़ कर सकते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। आप सभी को मेरा राम राम जी। Thank you so much, take care.